नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। Dk Yadav news में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम देखेंगे pakistani media की एक और लेटेस्ट डिबेट, लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।
हैं, क्योंकि उनको 20 साल में पाला इसलिए गया था कि आपने इंडिया के साथ रहना है और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ होना है। और ये चीज़ जो है पाक आज से नहीं पाली जा रही, ये पाली जा रही है उस ज़माने से जिस ज़माने से पाकिस्तान का वजूद आया था। उस ज़माने
है कि एक बहुत क्राइसिस चल रहा है अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान, और तालिबान की जानिब से एक स्टेटमेंट आती है कि अगर पाकिस्तान पर, यानी कि पाकिस्तान अगर तालिबान पर अटैक करता है या फिर अफगानिस्तान पर अटैक करता है तो उनकी कंडीशन 1971 में जो कंडीशन हुई थी यहाँ पर और surrender करना पड़ा था पाकिस्तान की, मतलब जो भी एस्टेब्लिशमेंट थी और जो भी मुआहदे हुए, उस तरह का सिनेरियो दोबारा क्रिएट हो जाएगा अगर।
आ, तो फिर हमें जहाँ से भी वसाइल इकट्ठे करने पड़े हम करेंगे और कर रहे हैं। और हमारे पास इतने बैकअप प्लान ज़रूर होता है जिसमें हम अपने मुल्क का दिफा कर सकें। मैं
इकॉनमी के बड़े बुरे हालात हैं, दूसरी तरफ हम ये कह रहे हैं कि हमें नेशनल कंसेंसस चाहिए, तीसरी तरफ हम ये कह रहे हैं सियासतदान नहीं बैठ रहे, चौथी तरफ हम जो है वो समझते हैं कि जी दुनिया के साथ हम कट ऑफ होकर रह गए हैं।
सिक्स आप सोचें कि हमले हो चुके हैं इस 2022 के अंदर, उसमें सिर्फ तालिबान नहीं बीएलए भी साथ शामिल है।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
और आप देखें कि बीएलए और तालिबान जिस वक्त चलते हैं, इनको कोई यहाँ कोई नजरियाती सूरत हाल तो नहीं है, यहाँ तो वो सिर्फ और सिर्फ एक एजेंडे के तहत करते हैं ना। बीएलए तहरीक तालिबान जो है वो यहाँ कोई इस्लामी हुकूमत का, आज मैं देख रहा था उनका, उन्होंने अच्छी खासा यहाँ बनाया हुआ है, हमारा ये वजीर है, हमारा फलां है, हमारा एहतसाब का ये है फलां, पता नहीं कि इतनी लंबी चौड़ी उनकी जो वेबसाइट पर आ चुकी हुई थी।
अच्छा।
असल मसला ये है कि इस वक्त राना सनाउल्लाह जैसे आदमी जो है ना, उनकी बजाय किसी किसी ऐसे मुनासिब किस्म के आदमी को बयान देना चाहिए और फौरन दाखिला का बयान नहीं देना कि हम हॉट परसूट में जाएंगे।
हम्म।
अब हॉट परसूट के अंदर तो अमेरिका वहां नाकाम हो सका है भाई, क्या बात करते हो। मुल्ला उमर ने एक बयान दिया था बड़ा ज़बरदस्त किस्म का, उसने कहा था कि अफगानिस्तान एक गूंद का तालाब है, इसमें जो आया घुसा बाहर निकला नहीं है। तो असल मसला ये था, आज सिक्योरिटी काउंसिल की सच्ची बात है, बड़ी ठीक उन्होंने बात की कि हमने इसको बैठ के सही तरीके से कर भी करना है, इसको देखना भी है, सब कुछ।
हम्म।
पाकिस्तान को इस वक्त सिर्फ अपना इंटरेस्ट देखना चाहिए, ना अमेरिका को देखना चाहिए कि अमेरिका क्या यहाँ चाहता है। जैसे बिलावल साहब बातें कर रहे हैं कि हमको एक और लड़ाई के अंदर, क्योंकि हमको लॉर्ड में डालेंगे, हम डिस्टर्ब होंगे, चाइना का सी पैक का रास्ता ख़त्म होगा, कंटेनमेंट ऑफ चाइना की सूरत हाल होगी। ना अमेरिका के ये सोचें कि हमें एक बिलियन डेढ़ बिलियन डॉलर दे देंगे, जैसे उन्होंने 2002 में दिया, हमने अपना आप को तबाह कर लिया, हमने सत्तर हज़ार बंदे मरवा दिए, हमारा घर उजड़ गया, हमारा पूरे का पूरा इलाका उजड़ गया, हम आग में घुस गए। वो तो लड़ते रहे, वो तो अमेरिका के साथ लड़ रहे थे, वो तो अपना मुल्क आज़ाद कर रहे थे, अमेरिका घुसा हुआ था।
ठीक है।
हम किस खाते में लड़ते जा रहे थे? हम नहीं लड़े, हम, हम, हम हमने तबाह किया अपने आप। बहुत सारी मिसालें ऐसी दी जा सकती हैं कि पड़ोस में मुल्क थे, उन्होंने नहीं किया, लेकिन वो बचे भी रहे सारी दहशतगर्दी। असल मसला इस वक्त ये आ चुका हुआ है, सिक्योरिटी काउंसिल ने भी यही बात की है जो आपने बताई कि आप इस वक्त इसको बहुत सीरियसली इस सारे को देखना है और बहुत सही तरह, क्योंकि हमारा ईस्टर्न बॉर्डर भी डिस्टर्ब हो चुका हुआ है ऑलरेडी है, और वेस्टर्न बॉर्डर को हमने खुदा खुदा करके किसी हद तक बेहतर किया था, वो भी हो जाए तो हम तो क्या कमाया हमने 20 साल की तबाही किया कर ली अपनी।
ठीक है। ठीक है। हिलाली साहब, आपको क्या लगता है कि अग्रेसिव अप्रोच जैसे कि ओरिया साहब ने भी कहा है वो नहीं अपनानी चाहिए पाकिस्तानी हुकूमत को? लेकिन देखें ना, अफगान तालिबान ख़ुद भी तो मुतअद्दिद मौके पर ही कह चुके हैं कि अपनी सरजमीन किसी मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे, तो वो भी अपनी कमिटमेंट पूरी नहीं कर पा रहे हैं।
देखिए, मैं शुरू में बड़ा हार्ड लाइन अप्रोच होता था मेरा, मगर अब मुझे मैं अब कन्विंस हो गया हूँ कि अफ़गान तालिबान बेचारे अपने मुल्क में जितने टेररिस्ट आए हैं, कुछ तो फ्लाई करके आए हैं सीरिया से, जितने लोग आए हैं उनका कोई कंट्रोल नहीं है उस पे, उन पे।
हम्म
तो उनसे हम क्या कह रहे हैं कि आप कंट्रोल करें, जब वो खुद ए विक्टिम बन रहे हैं टेररिस्ट का उन, उन उनके मुल्क में।
अच्छा।
मिसाल के तौर पे कल चौदह लोग शायद मारे गए, कोई
हम्म
हाँ जी, चौदह चौदह जी।
काबुल में एक्सप्लोजन हुआ था।
जी जी जी।
तो ये तो जानबूझ के तो नहीं हो रहा है ना, ये निगलेक्ट से नहीं हो रहा है, ये इसलिए हो रहा है कि उनका कंट्रोल नहीं है। तो अगर वो खुद नहीं कंट्रोल कर सकते, हम क्या जाके करेंगे भाई? और ये राना सनाउल्लाह को ये बात कहना बिल्कुल सही कह रहे हैं, और ये साहब, ये अगर कोई भी कहना है, ये फॉरेन ऑफिस की बात काम है, फॉरेन अफेयर्स का काम है, ये जाके इंटीरियर मिनिस्टर कहना कि हम दूसरे मुल्क को इन्वेड करेंगे। एक दूसरी बात जो मैं आपको कहता हूँ, let us assume कि वो बेचारे खुद नहीं कंट्रोल कर सकते, जितनी भी वो कोशिश के, हाँ बेहतर कोशिश कर सकते हैं मगर नहीं कर रहे हैं, तो हम क्यों नहीं करते हैं भाई? हमारी क्या ज़बरदस्त इतनी सिक्योरिटी है बॉर्डर पे, उधर से वीट स्मगल हो रहा है, आर्म स्मगल हो रहे हैं, मईशत ड्रग स्मगल हो रहे हैं, हर चीज़ स्मगल हो रहा है।
उधर तो हम क्यों नहीं एक बड़ा अच्छा बॉर्डर, एक फेंस लगाएं, क्यों नहीं उसको पेट्रोल करने का हमने क्यों नहीं सोचा, उसको मॉनिटर करने का क्यों नहीं सोचा? बड़े सारे ड्रोन सिस्टम्स हैं जिससे हम ये कर सकते हैं। और हाँ, कभी कभी अगर ऐसा हो कि हम देख रहे हैं कि टीटीपी के अटैक्स उनके इलाके से हो रहे हैं, हम जो कह रहे हैं ना कि हम अंदर जाके उनके बेसेस को मारेंगे, आपको पता है उनके बेसेस किधर हैं? और अगर आपको पता है उनके बेसेस किधर हैं तो उनको मॉनिटर करें, फिर आपको पता चलेगा कि किस बेस से कौन निकल रहा है और कैसे पाकिस्तान के अंदर आ रहा है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल उन पे सब शिकायत ब्लेम करने के लिए अपना अप, अपना ये परफॉर्मेंस जो है उसको बेहतर करें।
अपनी गलतियां कोताहियां। हम्म हम्म।
और दूसरी सबसे बड़ी बात यह कि 1971 में जो था वो complete completely was a different game. Pakistan का जो दूसरा हिस्सा हिस्सा ईस्ट पाकिस्तान था, वो एनिमी टेरिटरी के ऊपर से गुजर के दूसरी साइड पे जाके उन्होंने लड़ना था। और वहां पे सरकमस्टांसेस उनको पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट जो आर्मी उसको सिर्फ और सिर्फ भारतीय फौज के साथ नहीं लड़ना था, उन उनको वहां पे मुक्ति बाहिनी से भी लड़ना पड़ता लड़ना पड़ता था उस वक्त। बल्कि मैं हर साल मजीद पढ़ने की कोशिश करता हूँ। नियाजी साहब ने हथियार डाले थे भारतीय आर्मी के सामने मुक्ति बाहिनी से डर के, क्योंकि उन्होंने उससे कुछ दिन पहले गवर्नर जनरल की रेजिडेंस पे अटैक किया था। तो वो सर्कमस्टांसेस वर कंप्लीटली डिफरेंट, आज इस इस कंप्लीटली डिफरेंट। हमारी इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट डीमोरलाइज हो चुकी है, ये वाकई फैक्ट है। खान साहब ने उसमें रोल एक अदा किया है। फिफ्थ जनरेशन वार बिल्कुल पाकिस्तान में अंदर अगर कल को आप देखेंगे कि जब लोगों को वारफेयर पढ़ाया जाएगा आर्मी स्कूलों में, तो पाकिस्तान की मिसालें दी जाएंगी किस तरीके से फिफ्थ जनरेशन वार के जरिए पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट को डीमोरलाइज किया गया है। लेकिन इसको इस तरह भी नहीं लेना चाहिए कि सात लाख पाकिस्तान की फौज है, सारी की सारी जो है वो शहरों के अंदर नहीं बैठी है, या शहरों के अंदर वो सारी की सारी बैठ के वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं बना रही है लोगों की। कुछ लोग बॉर्डर पे भी बैठे होंगे और लड़ेंगे भी, अदरवाइज कंट्री कब का खत्म हो जाता है, चीजें चल जाती। वरना मैं एक और मिसाल लेता हूँ, अफगानिस्तान ने क्या करना है, अगर इतने हालात बदतर हो चुके होते तो अब तक इंडिया ही हमारे साथ कुछ कर लेता, लेकिन हालात इतने खराब है नहीं है। That is that is for sure, क्योंकि I have seen, I have studied the comparison of Pakistan army with India, Pakistan army with other countries, Iran, Afghanistan जिनके साथ बॉर्डर लगते हैं। ये जो स्टेटमेंट है मेरे ख्याल में it's a very immature statement and it doesn't. सिर्फ और सिर्फ तालिबान के पास एक एज है, क्योंकि जो अमेरिकन वहां से निकले हैं वो तकरीबन पचासी बिलियन डॉलर का असला छोड़ कर गए, लेकिन उनको चलाने की सलाहियत नहीं रखते, वो हेलीकॉप्टर जो है उनको उड़ाने की सलाहियत नहीं रखते। जाती दफा कई मेजॉरिटी जो वेपन वो छोड़ के गए हैं, तोड़ के गए हैं अमेरिकन। मैं उसकी एक छोटी सी मिसाल देता हूँ, जो पिछले दिनों इन्होंने जो तोरखम और चमन एरिया में वो वहां पे इन्होंने कुछ सिविलियन पे अटैक किया, तो हालत उनकी ये है कि जो सिविलियन पे अटैक करके मारे, वो मारने बॉर्डर के साइड पर जो अफगानी खड़े थे वो अपने सिटीजन उन्होंने मार दिए, नंबर वन। दूसरा, जब फ्लैग मीटिंग हुई या हमारे लोगों ने जाकर राब्ता किया कि ये तुमने क्यों मारा है और मारना भी जो था तो सिविलियन को क्यों मारते रहे हो, तुमने चेक पोस्टों पे अटैक करना चाहिए। तो उनके हालात ये थे कि उन्होंने कहा हमने मारना तो चेक पोस्टों पे था लेकिन हमें ये तोपें चलानी नहीं आती। अगर ये सर्कमस्टांसेस हैं तो इस तरह की स्टेटमेंट आपका क्या ख्याल है, कोई मेक सेंस करती है? लेकिन ये है कि इस इस, इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात हैं, जिस तरीके से पाकिस्तान इस वक्त बिहेव कर रहा है, जिस।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, तालिबान ने पाकिस्तान को खबरदार कर दिया है, क्योंकि पाकिस्तान बार बार कह रहा है कि हम तालिबान में अंदर घुस कर के स्ट्राइक करेंगे। तो तालिबान ने पाकिस्तान को सीधा जवाब दे दिया है, यदि पाकिस्तान ने जंग छेड़ी तो 1971 से भी बुरा हाल होगा। पाकिस्तानी फौज 1971 से भी बड़ा सरेंडर करेगी, क्योंकि पाकिस्तान तालिबान के लगातार हमलों से परेशान हो गया है। अब पाकिस्तान तालिबान पर अटैक करना चाहता है, क्योंकि पाकिस्तान के बड़े बड़े मिनिस्टर अब इसे आवाज़ जवाब देने लगे हैं। आपको याद होगा, थोड़े दिन पहले बिलावल भुट्टो ने भी अमेरिका में कहा था कि हम तालिबान पर अटैक कर सकते हैं, जिस पर तालिबान ने पाकिस्तान को सख्त रिएक्शन दिया है। यदि पाकिस्तान तालिबान पर अटैक करेगा तो पाकिस्तान के हालात बहुत बुरे हो जाएंगे, क्योंकि जब तालिबान की हुकूमत पाकिस्तान ने बनवाई थी तो पाकिस्तान काफ़ी ज़्यादा खुश हो रहा था, लेकिन आज खून के आंसू रो रहा है, क्योंकि पाकिस्तानी फ़ौज पर लगातार अटैक होते चले जा रहे हैं। पाकिस्तान पर काफ़ी ज़्यादा हमले हो चुके हैं। तालिबान हर रोज़ टीटीपी के साथ मिलकर तीन से चार पाकिस्तान के फ़ौजी को ढेर कर रहा है। आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।